हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope you all are well. तो स्टूडेंट्स, हमने पिछली वीडियो में एस और पी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं उनको याद करने की ट्रिक देख ली थी। आसानी थी, सबको याद भी हो गई होगी आसानी से। तो आज हम डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के लिए ट्रिक देखेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जो डी ब्लॉक की फर्स्ट सीरीज़ है वो है ये। इसके लिए हमारे पास दो ट्रिक्स हैं, ठीक है। <clears throat> तो देखो, आज थोड़ा गला ख़राब है मेरा, तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। तो सबसे पहली सीरीज़ देखते हैं हम। पहले जो मैं बोलूँगा उसको एक बार सुनो, एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल लो, ठीक। पत्नी घर से बाहर गई हुई है, ओके, और जो हस्बैंड है वो बच्चों को देख रहा है और वो बच्चों से बहुत प्यार करता है, ठीक। तो देखो, पत्नी घर आती है और देखती है बच्चे शोर शराबा कर रहे हैं। तो <clears throat> पति क्या बोलता है, सख्ती भी करी मैंने, मतलब बच्चों पे सख्ती भी करी मैंने। पत्नी क्या बोलती है, फेंको नहीं कुछ, मतलब फेंको नहीं मतलब झूठ बोलना नहीं बोलते आजकल की, फेंक नहीं, फेंक मत यार, है ना। तो फेंको नहीं कुछ जानती हूँ, ठीक है। तो सख्ती भी करी मैंने, सख्ती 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 भी करी मैंने। फिर पत्नी बोलती है फेंको नहीं कुछ जानती हूँ, ओके। ये ट्रिक आसानी थी, याद हो गई होगी। सेकेंड ट्रिक है <clears throat> शक्तिमान, ठीक है, शक्तिमान भी करे मना, शक्तिमान भी करे मना, फेंको नी कुजन, मतलब फेंको नी, फेंको नी तो मतलब झूठ बोलना, फेंको मत, ओके। फेंको नी कुजन, कुजन क्या होता है, जैसे सुजन होता है ना, अच्छा आदमी, अच्छा व्यक्ति, ठीक है, अच्छा पर्सन, वैसे ही कुजन क्या होता है, बुरा आदमी। तो फेंको नी, फेंकेगा कौन, जो बुरा आदमी होगा, ठीक है। तो फेंको नी कुजन, तो क्या हुआ, शक्तिमान भी करे मना, फेंको नी कुजन। समझ में आई है? अच्छी ट्रिक है ना, दोनों ट्रिक एकदम अच्छी है। तो ये देखो, ठीक है, ये दोनों मैंने यहाँ लिखी है, शक्ति भी करी मैंने, फेंको नी कुछ जानती हूँ, ओके। <clears throat> दूसरी ट्रिक, शक्तिमान भी करे मना, फेंको नी, ठीक है, फेंको नी कुजन, ठीक है, शक्तिमान भी करे मना, फेंको नी कुजन। और ये शक्ति भी करी मैंने, फिर पत्नी बोलती है फेंको नी कुछ जानती हूँ। हो गया आसानी से याद, ठीक है। अब दूसरी जो सीरीज है डी ब्लॉक की, उसके लिए हम देखते हैं। <clears throat> अब मैं जो बोलूँगा एक कान से सुनना, दूसरे कान से निकाल देना। आपका मन कर रहा है घूमने का, ठीक है, खेलने का, आप अपने दोस्त के यहाँ गए और वो क्या कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, वो क्या कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है और आ नहीं रहा है आपके बोलने पे भी, तो आप फिर क्या करोगे, इमोशनल अत्याचार।
क्या करोगे? निंजा ट्रिक अपनाओगे ना, निंजा ट्रिक, इमोशनल अत्याचार। तो आप क्या कहोगे? यारी जरूर निभाना मौत तक, यारी जरूर निभाना मौत तक, रूह रहेगी पढ़ आज छड़। सुन लो एक बार, क्या कहेगा वो? यारी जरूर निभाना मौत तक, यारी जरूर निभाना मौत तक, रूह रहेगी पढ़ आज छड़। मतलब रूह रहेगी पढ़ लेगा, आज छड़ दे, आज मत पढ़, मतलब समझ आया? ठीक है, यारी जरूर निभाना मौत तक, रूह रहेगी पढ़ आज छड़। ओके, रूह रहेगी पढ़ लेगा, आज छोड़ना यार, मतलब छड़, आज छड़। यारी जरूर निभाना मौत तक, रूह रहेगी पढ़ आज छड़। आसान सी है ना, ये देखो, यारी जरूर निभाना मौत तक, रूह रहेगी पढ़ आज छड़। रूह रहेगी पढ़ लेगा, आज छड़ देना यार। ओके, समझ में आई? ठीक है, तो अगली सीरीज के लिए देखते हैं हम। ठीक है, यहाँ पे ला है, <clears throat> ये लेंथेनाइड सीरीज है ना, आपको पता है यहाँ पे 57 से 71 तक लेंथेनाइड सीरीज आती है <clears throat> जो कि F ब्लॉक में आती है, ये और ये, ये दोनों। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो <clears throat> अब मैं जो बोलूँगा एक कान से सुनना, दूसरे कान से निकाल लेना, ठीक है, उसको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट सुन लो एक बार। आपने welcome movie देखी है, उसमें मजनू भाई कॉल करता है घुंघरू सेठ को, करता है ना, तो क्या कहता है वो कि हफ्ता लेने के लिए कहता है, और घुंघरू सेठ क्या करता है, उसको इरिटेट करता है। तो फिर मजनू भाई उसकी शॉप में जाता है और क्या बोलता है, ला हफ्ता, क्या ला हफ्ता वरना रे ओ इरिटेटिंग। ठीक है, ला हफ्ता वरना रे ओ इरिटेटिंग, इरिटेट करता है ना घुंघरू सेठ, ओ इरिटेटिंग, ठीक है, पिटाई और होगी। ला हफ्ता वरना रे ओ इरिटेटिंग, पिटाई और होगी। समझ में आई? ठीक, तो इसके लिए ये है ला हफ्ता वरना रे ओ इरिटेटिंग, पिटाई और होगी। तो मजनू भाई रॉक्स, ये समझ में आया? ठीक है, अब यहाँ पे <clears throat> अगली सीरीज़ देखते हैं हम, जो, अ, d ब्लॉक की लास्ट सीरीज़ है। यहाँ पे एक्टिनाइड सीरीज़ का जो फर्स्ट एलिमेंट है एक्टिनियम, वो आएगा। तो इसके लिए क्या होगा, <clears throat> देखो, अ, यहाँ पे अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, ठीक है, अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, बोर हंस मत दोस्त, रंग चेंज हो रहे हैं। ठीक है, अब देखो आपकी कोई दोस्त के, अ, डूबा मतलब डूब गया, मर गया, अब उसके मरने पे कोई हंसेगा तो वो रंग चेंज कर रहा है ना, उसके रंग चेंज हो रहे हैं। ठीक है, तो क्या होगा? अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, सागर में एक साथ है, सागर में। तो बोर हंस रहा है फिर, तो क्या कह रहे हैं लोग? बोर हंस मत दोस्त, बोर हंस मत दोस्त, बोर हंस मत दोस्त, रंग चेंज हो रहे हैं तेरे, ठीक है, रे आ, मतलब आ, रंग चेंज हो रहे हैं। अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, बोर हंस मत दोस्त, रंग चेंज हो रहे हैं। ओके, समझ में आ गया? तो इसके लिए ये ट्रिक है। तो इसके लिए ये है, यहाँ पे एक्टिनाइड है। तो अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, बोर हंसमत दोस्त, रंग चेंज हो रहे हैं। आया समझ में? अकेला रदरफोर्ड डूबा सागर में, बोर हंसमत दोस्त, रंग चेंज हो रहे हैं। अब देखो, ऐसे में तो आपको याद हो गए, बट अगर आप ऊपर से नीचे जो क्रम है उसको भूल गए तब, तो देखो अगर आपकी पैंट फट गई तो आप क्या करोगे? सिलाओगे। क्या करोगे? सिलाओगे। क्या करोगे? सिलाओगे, ठीक है ना। तो शक्ति, ठीक है ना, एस से शक्ति, ठीक है, शक्ति, वाई यारी, एल ला और ए अकेला। समझ में आ गए? पैंट फटेगी तो क्या करोगे? सिलाओगे, सिला। ओके, तो ऐसे में भी फर्स्ट जो वर्ड्स हैं उनको याद रखना भी ज़रूरी है, ताकि आपको वहाँ से पूरी सीरीज बना सको, ठीक। तो ये थी सारी ट्रिक्स। ओके, अब आप क्या करोगे, जैसी ये वीडियो बंद होगा आप क्या करोगे, जितनी भी ट्रिक्स हैं, ओके, जैसे फर्स्ट सीरीज की मैंने दो ट्रिक्स बताई थी, उनमें से केवल याद करना, वह एक याद करना, ठीक है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, एक ही याद रखना, ठीक। अब क्या करोगे, जैसी वीडियो ख़त्म होगा आप सारे एलिमेंट्स को देखते देखते इन ट्रिक्स को भी याद करोगे, देखना आप कभी नहीं भूलोगे, क्योंकि रिवीजन का कोई भी विकल्प नहीं है। मैंने पहले भी ये चीज़ बोली है, आप रिवीजन नहीं करोगे ना तो ट्रिक्स, चाहे कोई भी ट्रिक्स हो, आप वो भी भूल जाओगे कुछ टाइम बाद, तो इसलिए रिवीजन एक बार ज़रूर करना। ओके, तो आई होप ये वीडियो आपके अच्छे से समझ में आया होगा, और आपको ट्रिक्स कैसी लगी हैं, है ना, समझ में आया नहीं आया, मज़ा आया नहीं आया, आप कमेंट बॉक्स में लिखना, और आपके पास भी कुछ ट्रिक्स हो तो उनको भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। ओके, तो ठीक है, थैंक यू.